अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बड़ी हेल्दी चीज़ जो है पाए का सूप, जो हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है ठंडी के सीज़नों में। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो यहाँ मैंने चार पाए ले ली थी, जिसको हमने ऐसे छोटे छोटे कट करवा के ले लिए थे। वहाँ पे हम गोश्त की दुकान में ही आपको करके मिल जाएगा वो सब। फिर हमें ले लेना है गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा हमें उसके ऊपर स्प्रिंकल करना है, यानी हल्का हल्का सिर्फ डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमें उसको रब करके उसके ऊपर जो एक्सेस हेयर होते हैं, यानी हल्के हल्के होते हैं, इतने नहीं होते, हल्के हल्के से होते हैं, तो हमें वो निकालना है। तो उसको अच्छे से आपको रब कर करके निकालना है, ताकि जितने भी हेयर बचे हुए होंगे वो सब निकल जाएंगे। आटे से अच्छे से रब करने के बाद हमें उसको पानी से भी अच्छी तरीके से धो देना है, ताकि उसके ऊपर जो भी आटा लगा हुआ है वो सब निकल जाए। और साथ ही साथ आप तभी भी रब करके उसको धोना, ताकि जो अगर एक्स्ट्रा हेयर कभी बच भी गया हो तो वो भी निकल जाएगा। और उसको अच्छे से क्लीन कर देना और क्लीन करके उसको साइड में रख देना। और फिर चलते हैं अभी हम सूप में हमें क्या क्या चाहिए इंग्रेडिएंट्स वो देख लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख भी दे रही हूँ, आपको मेंशन कर दे रही हूँ और साथ ही साथ मैं आपको बता भी दे देती हूँ। ये पाया है जो हमने क्लीन कर दिया बहुत ही अच्छी तरीके से, इसमें बिल्कुल भी अभी एक्स्ट्रा बाहर वाल कुछ नहीं था, एकदम क्लीन हो गया है। ये अढ़ाई छोटे प्याज है जिसको मैंने लंबे लंबे स्लाइस कर दी थी, अगर आप बड़े ले रहे हो तो आप एक ही लेना। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच भर के। गरम मसाले में हमें सिर्फ तीन ही चीज़ चाहिए, जैसे कि दालचीनी के टुकड़े हो गए पाँच है छोटे छोटे साइज़ में, ज़्यादा बड़े नहीं, छोटे छोटे साइज़ में पाँच टुकड़े। ये काली मिरी और लौंग, काली मिरी और लौंग हमें चाहिए पंद्रह से बीस, आप काली मिरी पंद्रह से बीस ले लीजिएगा, लौंग हमें चाहिए बारह से चौदह, बस इतना। और ये नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे, पहले कम डालिएगा क्योंकि हम इसमें डालने वाले हैं मैगी क्यूब दो। ये चिकन का स्टॉक जो मैगी क्यूब मिलता है मार्केट में वो है ये। ये चार से पाँच गिलास भरकर हमें पानी ले लेना है साथ में। और चलिए अभी ले लेते हैं हम कुकर। कुकर के अंदर डाल देंगे हम सारे के सारे मसाले, पाया और पानी पाँच से छः, ये सब डाल के हम उसको प्रेशर कुक करेंगे। हमें उसको प्रेशर कुक करना है सात से आठ विसल, लेकिन एकदम ही स्लो फ्लेम पे, हमें एकदम लो रखना है फ्लेम को और उसको प्रेशर कुक करना है। जब सात से आठ सीटी हो जाएगी तो हमें उसको खोल के चेक करना है कि इसमें पानी कितना बचा है और सॉल्ट हमें चेक कर लेना है। लेकिन सॉल्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि हमारे मैगी क्यूब में भी सॉल्ट होता है और हम ऑलरेडी सॉल्ट डाल रहे हैं। मुझे लग रहा था कि पाया अच्छी तरीके से कुक नहीं हुआ है और सूप बहुत है, तो मैंने फिर उसको और सात से आठ विसल दी स्लो फ्लेम पे ही और उसको अच्छे से कुक होने दिया। तो यह बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो गया था। हमें कैसे पता चलेगा कि अच्छी तरीके से कुक हो गया? जब पाया अपनी हड्डी सब टूटने लग जाएगी, यानी हम एक हल्के हाथ से भी इसको पकड़ेंगे तो उसकी हड्डी टूट जाएगी। तो हमें उतना पकाना है उसको, और वो भी स्लो फ्लेम पे ही बहुत ही अच्छी तरीके से आप पकाइएगा और उसको अच्छे से गरम-गरम ही सर्व करना। ठंडी ठंडी के मौसम में गरम-गरम सूप तो हर किसी को अच्छा लगता है, तो आप लोग भी ट्राई करिए। अगर आपको Khotmir पसंद है तो आप Khotmir डालना, मुझे Khotmir अच्छी लगती है तो इसलिए मैं उसके ऊपर डालती हूँ और पीती हूँ। तो आप लोग भी ट्राई करिए आपके घर में, और हर कोई पी सकता है, बच्चे बड़े बूढ़े हर कोई इसको पी सकता है। ये बहुत ही हेल्दी चीज़ है, आपके घर वालों को पिलाइए ठंडी के मौसम में, ये हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए इंजॉय करिए आप लोग, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जज़ाकल्लाह मेरे चैनल पे आने का। Do like share and subscribe to my channel.